आज हम आए हुए हैं विधानसभा kasta, उत्तर प्रदेश के विधानसभा kasta के पूर्व विधायक सुनील कुमार लाला जी के यहाँ। इनसे मिलेंगे और जानेंगे kasta का हाल। नमस्कार विधायक जी।
नमस्कार।
तो आप जनता के बहुत से सवाल हैं जो हमें आपसे करने हैं पर उससे पहले आप ये बताइए, आप अपने बारे में बताइए, आपकी जो प्रारंभिक शिक्षा हुई है और उसके साथ साथ अपनी राजनीतिक पृष्ठभूमि के बारे में हमारी जनता को कुछ बताइए।
जी। मैं राजनीति में 2005 से आया।
जी।
पहले मैं मितौली का प्रधान 2005 से 10 तक प्रधान रहा हूँ। उसके बाद हमारी सम्मानित जनता ने मुझे मौका दिया।
जी।
12 से 17 तक विधानसभा का सेवा करने का मौका मिला, मैंने किया भी।
जी।
शिक्षा मेरी इंटर है
जी।
और मेरा प्रॉपर जो मेरा निवास है वो मितौली में है। मैं मूल निवासी मितौली का हूँ और मैं लगभग मितौली में ही रहता हूँ।
जी। चूँकि आप समाजवादी पार्टी से विधायकी की टिकट की दावेदारी कर रहे हैं, तो इसमें मेरा पहला सवाल आपसे ये आएगा कि आप प्राथमिकता किसको देंगे, समाजवादी पार्टी से अपने टिकट को या फिर समाजवादी पार्टी की सरकार आप चाहेंगे कि उत्तर प्रदेश में बने?
पहले तो मैं बधाई देना चाहता हूं आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी को जिन्होंने मुझ पर, मैं ग्राम प्रधान था, उसके बाद चुनाव हार गया था, चुनाव हारने के बाद मुझे टिकट मिला था।
जी,
प्रधानी का चुनाव हारने के बाद मुझे टिकट मिला था।
ये काफ़ी मोटिवेशनल बात है, ये मैं चाह ही रहा था कि आप बताएं लोगों को।
हाँ, और उसके बाद 2012 में मैं विधायक बना।
जी।
17 में जिस तरीके से भाजपा ने झूठ बोल करके किसानों को ठगने का काम किया, नौजवानों को ठगने का काम किया, जो रवैया रहा है उत्तर प्रदेश सरकार का वो नहीं ठीक रहा है। जनता बिल्कुल इस समय बदलाव चाहती है। बात रही टिकट की, तो मैं विश्वास और भरोसा मेरा समाजवादी पार्टी के ऊपर है।
अच्छा जी।
समाजवादी पार्टी टिकट देगी तो मैं सपा में रहूँगा, टिकट नहीं देगी तो मैं सपा में रहूँगा।
नहीं देगी। सवाल मेरा और रहा कि जैसे कि आपने कहा कि आप समाजवादी पार्टी के साथ हैं, समाजवादी पार्टी को आपने एक परिवार बताया और आप उस परिवार का हिस्सा हैं, तो यदि आपके स्थान पर कृष्णा राज जी भी लगे हुए हैं, तो अगर उनका टिकट होता तो क्या आप उनका समर्थन करेंगे?
बिल्कुल करेंगे।
जी।
समाजवादी पार्टी परिवार का मतलब होता है एक।
जी।
अब ये नहीं है कि टिकट ना मिले तो कहीं दूसरे दल में भाग जाओ। हम तो ये कहते हैं दावे के साथ, जब तक जिंदा रहूँगा तब तक समाजवादी पार्टी में रहूँगा।
नहीं जी, बिल्कुल बढ़िया बात है। बिल्कुल।
मेरी विचारधारा समाजवादी पार्टी की विचारधारा एक से मिलती है, 12 से लेकर 17 तक।
12 से लेकर 17 तक आप विधायक रहे।
तो उस दौरान आपने बहुत से कार्य कराए होंगे, तो उससे संबंधित कुछ हम आपसे सवाल करना चाहेंगे कि सड़क को लेकर के आपके कार्यकाल में आपने कस्ता की जनता की भलाई के लिए, विकास के लिए आपने क्या-क्या कार्य किए?
जी जी। डोर टू डोर गांव तक समाजवादी पार्टी की एक एजेंडा था कि गांव को दूसरी रोड से गांव तक जोड़ दिया जाए।
जी
गांव में खड़ंजा और नाली ग्राम प्रधान की जिम्मेदारी बनती है।
जी।
आवास से लेकर के ये सारी जिम्मेदारियां ग्राम प्रधान के ऊपर आती हैं। हम लोग बिजली से लेकर के विद्युतीकरण पूरा मोटिवेट किया। हम लोग पावर हाउस नए बनवाए, एक मैंने औरंगाबाद में नया बनवाया, एक मितौली में नया बना और एक मढ़िया में मैंने नया बनवाया।
जी।
3 तो नए बने। और सिकंदराबाद की क्षमता वृद्धि, बेहजम की क्षमता वृद्धि और हमारे मुबारकपुर में एक है उसकी क्षमता वृद्धि।
और क्षमता वृद्धि? जी। अच्छा
इन चार में हम लोगों ने क्षमता वृद्धि कराने का काम किया है। और जिन गांवों में विद्युतीकरण नहीं था, जहां हम लोगों को जानकारी मिलती रही, हम लोग उन गांवों को बराबर विद्युतीकरण में जोड़ने का भी काम किया है।
जी। शिक्षा के क्षेत्र में आपने जो प्रयास किए वो ज़रा हमारी जनता को बताएं।
शिक्षा में आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी के द्वारा शिक्षक भर्ती भी हुई और छोटे छोटे बच्चों को शिक्षा प्राइमरी विद्यालय से लेकर जूनियर विद्यालय तक और उसके बाद में आगे जितने बच्चे पढ़ करके गए वो ज़िले पे गए, अन्य ज़िले में गए।
जी।
ये समाजवादी पार्टी और बच्चों को जिस तरीके से शिक्षा में लैपटॉप भी देने का काम किया हम लोगों ने।
जी हाँ, समाजवादी सरकार में
समाजवादी पार्टी ने लैपटॉप बच्चों को दे करके, जो माँ बाप अपना लैपटॉप 30-35 हज़ार 40 हज़ार का नहीं दे सकते थे, वो समाजवादी पार्टी ने ये काम भी किया कि कम से कम हम लोग उनके बीच में जाएं, बच्चे पढ़ें और आगे बढ़ें।
अभी योगी जी भी युवाओं को टैबलेट दे रहे हैं, तो इसके बारे में आप क्या कहेंगे?
हमें तो नहीं लग रहा है उत्तर प्रदेश में अभी तक कहीं किसी को दिया है।
नहीं मिला है, मेरे जानने वाले कई सारे हैं, लेकिन इलेक्शन की वजह से स्थगित हुआ है ये काम।
नहीं तो अब ये लास्ट समय पर अगर दे दिया हो तो नहीं कह सकता हूँ। पूरे कार्यकाल में किसी बच्चे को नहीं मिला। हम तो यहाँ बच्चे हमारे बहुत काफ़ी बच्चे हैं, या इस गांव में भी शिक्षित हैं बच्चे, हमें नहीं लग रहा है इस गांव में किसी को लैपटॉप मिला हो, तो किसी को नहीं मिला है।
जी। तो आप
अब ये है कि 150 लोगों को बुला करके फ़ोटो खींच लेना, मीडिया के सामने पेश कर देना, ये हम लोगों का समाजवादियों का काम नहीं।
जी जी।
स्वास्थ्य पे आपने चर्चा की। स्वास्थ्य पे जब हमारी माताएं बहनें प्रसव के दौरान पीड़ित होती थी, गांव में लोग जाते थे, कहीं ठेलिया से लेकर कहीं डल्लप से लेकर के जाते थे, उस समय आदरणीय अखिलेश यादव जी ने 102 एम्बुलेंस चलाने का काम किया।
जी
आप 102 पे आप कॉल करिए, आज भी वही 102 एम्बुलेंस है, गांव से लेकर के जाती है, हॉस्पिटल पहुंचाती है और बच्चे जच्चा बच्चा को सुरक्षित फिर वापस घर लेकर के आती है।
अगर कहीं 108 पे आप फ़ोन करिए, किसी को बुखार है, कोई ज़्यादा तबीयत ख़राब है या एक्सीडेंट हो गया है, तुरंत वहाँ से उठा करके जिला अस्पताल या CSC ले जा कर के तुरंत इलाज चालू हो जाता है। बहुत लोगों की इस तरीके से जान बच गई। आदरणीय अखिलेश यादव जी ने सड़क दुर्घटना, किसान जैसे कभी कभी होता था कि सांप काट लेता था, उस दौरान हम लोगों ने 5 लाख रुपया भी देने का काम किया।
जी जी। अगर सांप काटने की वजह से अगर किसी की मृत्यु हो जाती है
हम तो ईश्वर से चाहते हैं कि हाँ, अगर सांप काट ले, किसान खेती में काम कर रहा है, किसी तरीके से अगर उसको कोई दिक्कत होती है, उसकी वहाँ खेती में काम करते समय उसकी अगर मृत्यु हो जाती है, तो हम लोग 5 लाख रुपया देने का काम।
तो विधायक जी, जैसे कि आपने बताया कि आपने अमुक प्रयास किए हैं कस्ता की जनता के लिए, तो इस बार आप कस्ता की जनता से क्या कहना चाहेंगे कि आप अगर इस बार विधायक चुने जाते हैं तो आप उसके लिए मुख्यतः आप क्या करेंगे? कुछ एक दो लाइनों में आप उसको संक्षेप में बताइए।
हम कस्ता की जनता को मूलभूत सुविधाएं जो हमारी हैं, बिजली, सड़क, पानी, इंडिया मार्क का हैंडपम्प, और हम लोगों ने एक प्लान बनाया था, आदरणीय अखिलेश यादव जी ने एक बड़ा सोलर पंप देने का काम किया था गांव में।
जी जी जी
वो 25-25 घर हम लोग उसको जोड़ते थे और वो सौर ऊर्जा से ही ऑटोमेटिक स्टार्ट होकर के टंकी भर जाती थी और सप्लाई बराबर 24 घंटे उससे मिलती थी। एक तो वो हम लोग चालू करेंगे पानी पीने के लिए किया। इस बार हमारा एजेंडा है, इस बार हमारा एजेंडा है जो ग्रामीण क्षेत्र हमारे जितने हमारे अपना कनेक्शन कराए हैं ट्यूबवेल वाला, ट्यूबवेल का भी पानी कनेक्शन का पैसा नहीं पड़ेगा।
जी जी।
गांव में जो आप बिजली जलाएंगे 300 यूनिट वो फ्री आपको मिलेगी।
बिजली बिल्कुल बिल्कुल मुफ्त है।
और हमें नहीं लग रहा गांव में कोई 300 यूनिट फ्री चलाएगा।
अच्छा, गांव में विधायक जी, मैं थोड़ा सा ये यहाँ पे आपको रोकना चाहूँगा। गांव में अभी बहुत से लोग तो ऐसे हैं जिनके यहाँ मीटर नहीं लगा हुआ है, तो ये शहर के लिए तो ये बात बिल्कुल उपयुक्त है कि 300 यूनिट बिजली माफ़, लेकिन गांव में तो लोगों के यहाँ भी फिक्स्ड बिल आता है।
तो ये हम लोगों को पता है कि गांव में इतना एक पंखा 2 बल्ब, 4 पंखा 2 बल्ब, इसमें 300 यूनिट बिजली ही नहीं खर्च होगी।
जी
ये हम लोगों को पहले पता है कि इन लोगों को जब फ्री बिजली हम लोग देने का काम करेंगे, ट्यूबवेल का पैसा नहीं पड़ेगा किसी को, पानी का हम लोग पहले पैसा नहीं लेते थे, नहर की सिंचाई का हम लोग पैसा नहीं लेते थे।
जी, ऑलमोस्ट फ्री हो जाएगा। जी जी
किसानों के समर्थन में समाजवादी पार्टी सदैव खड़ी रही। हम लोग 35 किलो राशन देते थे, 95 रुपया, 195 रुपये का।
जी
आज मैं देख रहा हूँ उतने में केवल रिचार्ज पे पैसा, मोबाइल के रिचार्ज पे पैसा घुमा करके जिस तरीके से रसोई पे पैसा बढ़ाया सरकार ने और गरीब जनता को जिस तरीके से डीजल, पेट्रोल और खाद में ठगने का काम किया है, वो जनता इस समय बख्शने वाली नहीं है। समय आ रहा है, मौका है, जनता जवाब। दूसरी चीज़ ये है, शिक्षा पे हम लोग इस बार अपने एरिया में हमारे नीम गांव के आसपास में एक अच्छा कोई कॉलेज, गवर्नमेंट का कॉलेज एक, हाँ, मैं हमारी बच्चियों के लिए कॉलेज नहीं है।
जी। खासकर लड़कियों के लिए अभी तक अगर देखा जाए तो बालिकाओं के लिए कोई।
हम लोग इस बार प्रयास करेंगे कि बेहजम और हमारे नीम गांव के आसपास में अगर होती है तो हमारे क्षेत्र के इधर लोगों को शिक्षा मिलेगी। दूसरी चीज़ ये कहिए कि हम लोग एक बेहजम में
जी
कोई ना कोई कॉलेज, और इस बार एक औरंगाबाद में जो है हमारा पसगवां क्षेत्र जुड़ता है।
जी।
पसगवां हमारे इधर के लोग ज़्यादा दूरी पड़ती है, इसलिए एक ब्लॉक भी हमने बनवाने का काम करेंगे। और मैगलगंज को नगर पंचायत और मितौली को नगर पंचायत का दर्जा, ये ज़रूरी हमारे 4-5 मुद्दे हैं। बाकी हमारी क्षेत्र की जनता, इन लोगों की जो समस्या, खेत में ट्यूबवेल कनेक्शन लेना चाहेगा वो हम लोग फ्री कराने का काम करेंगे, ताकि हमारी सिंचाई व्यवस्था सब ठीक ठाक हो। ये समाजवादी पार्टी का एजेंडा है। इस बार इस एजेंडे के साथ हम लोग पूरे कस्ता विधानसभा में सबसे अधिक हमने काम किया था। तहसील भी मैंने बनवाने का काम किया था। आज तहसील मैंने जितनी बनवाई थी उतनी ही बड़ी बनी पड़ी है।
जी।
भाजपा की सरकार ने उस पर एक ईंट भी नहीं रखने का काम किया है। वो हमारा घर नहीं बन रहा था, वो हमारी जनता का था। वो जो सुविधाएं लोगों को मिलनी चाहिए थी, कुछ लोगों को दिक्कत हुई तहसील बनने से। हमारा ये एरिया लखीमपुर किसी एरिया से जुड़ता हुआ था, लेकिन कुछ समस्याएं होती हैं जो कि हम लोगों को कुछ मजबूरियां थीं। हम लोग मोहम्मदी जाया करते थे, मोहम्मदी जाने वालों को कम से कम अब सुविधा हो गई है, क्षेत्र की जनता को सुविधा मिली है। इसलिए जो भी हम लोगों से होगा, इस बार कस्ता की जनता से मैं निवेदन करता हूं कि सब लोग एक मौका दीजिए, हम लोग विकास कराने का काम करें। ये भाजपा सरकार को हटाओ अभियान चलाने में जितना हम लोग सफल रहेंगे, उससे भी हम लोग बहुत खुशहाली होगी जब आदरणीय अखिलेश यादव जी मुख्यमंत्री बनेंगे।
चलिए, नमस्कार विधायक जी, अपना बहुमूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार।
और हम ऐसी कामना करते हैं कि इस बार आपको कस्ता की जनता का आशीर्वाद मिले और आप 2022 में विधायक बने।
ठीक, नमस्कार।
धन्यवाद। क्या नाम है?
मुनीष कुमार।
मुनीष कुमार। तो आप क्या चाह रहे हैं इस बार उत्तर प्रदेश में बदलाव चाह रहे हैं?
जी बिल्कुल, युवा हैं, युवा की तरफ जाएंगे।
बिल्कुल। अच्छा जी, तो युवा समाजवादी पार्टी और योगी जी?
समाजवादी पार्टी। योगी नहीं चाहिए, योगी को देख लिया बहुत, कुछ नहीं कर रहे हैं, ना युवा के पक्ष में कुछ कर रहे हैं, ना कोई काम कर रहे हैं।
योगी योगी जी।
बैल छुड़वा दिया वो अलग से, रात रात दिन दिन जगो उनके पीछे घूमो, कोई फायदा नहीं।
तो वो तो न्यूज़पेपर में कहते हैं हमने 4 करोड़ लोगों को रोजगार दिया है।
कुछ नहीं, रोजगार कहाँ दिया? रोजगार दिया होता यहीं थोड़े ना टहलते सब युवा। सब वो तो सब कहते हैं रोजगार दिया, किसी को कुछ नहीं मिला।
अच्छा जी, तो आप 2022 में क्या मांग है आपकी?
जो आता है पेपर वो भी लीक हो जाता है। बस सपा।
2022 में किसकी सरकार चाहिए?
अरे चाहिए तो अखिलेश है।
अखिलेश की चाहिए।
हाँ, अरे हमका तो गिराए के खाले कह दे, हमारे दो लड़का बहू रहा शिक्षा मित्र में 72,000 रुपया पाई करे, बताओ 10-10 देते हैं, हमारे तो लीक ही हुई गई।
तो योगी बाबा का है ना चाहिए? सही। अच्छा, वैसे उन्होंने 1,500 रुपये बढ़ाया है शिक्षा मित्रों का। शिक्षा मित्रों को 10,000 मिलता था, अब 11.5 मिलने लग गया है।
कब बढ़ावा? अरे यही में का हो, तेलो साबुन नहीं चली, 200 रुपये किलो भर दे।
<laughs> अच्छा, तो इस बार तय है समाजवादी सरकार
हाँ है तो 100% लग रहा है कि हमका कि सरकार अखिलेश की ही है तो मेरा कल्याण हो जाए।
100%। किसकी सरकार चाहिए 2022 में?
अखिलेश के लिए
अखिलेश के री। तो योगी बाबा की क्यों नहीं चाहिए?
ये साण बछन सब
<laughs> तो यही एक मुख्य समस्या है। उसके अलावा अच्छा, भाजपा सरकार में तो आपको 6000 रुपये मिलते हैं, किसान सम्मान निधि।
अरे 6000 सामान नहीं मिलता है।
हाँ,
ये चक्कर है, लड़का पढ़े लिखे हैं, जो जब तक सामान नहीं मिलता तो चल।
किसकी सरकार चाहिए 2022 में? सपा सरकार।